हालो दोस्तों कितने दिनों से आप लोगों का सब कमेंट आ रहा था कि सर इसका आइसी का नंबर बताईए नंबर बताईए तो नंबर तो मैं नहीं बता सकता हूँ लेकिन कौन से नंबर का डांजिस्टर है मॉस्टेट है वो कैसे पता करते है उसका इक्युवेलेंट कैसे पता करते है वह मैं आपको अभी इस ट्यक्निक के द्वारा बताऊंगा तो सबसे पहले जिसकी से भी मॉस्टेट का नंबर आपको पता करना हो वो मॉस्टेट पहले आपके पास होना चाहिए जिसका नंबर निकाल दिया हो मिटा दिया हो एसा मॉस्टेट चाहिए और बाजार उसे पात-दस ऐसे मोस्टेट लाके आपको सब में जैसे मैं करता हूं वैसे करके आप उसका इक्युवेलेंट पता कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे पता करते हैं तो सबसे पहले एक ऐसा आपके पास टेस्टर होना चाहिए देखिए ठीक है फिर आपको क्या करना है कि जो नुमबर मिटा दिया है वो मोस्टेट को पहले ऐसे चेक करते है कि कुण से रांग में यह एलेडी हो रही है कुण्सेश देखो यहां पहे एली नहीं हो रही है कि यहां पह रही है ठीक है यह नेथिन कि आप बेह इस रहे हैं और है यह वाले में भी कही好 हो रही है तो कि ऐसा एक मेरे पास वह एकुल्च है मैं आपको बचाता हूं तो जैसा इसमें लाइट होता है, उसी तरह इसमें भी लाइट होगा, थेको पहले में नहीं हो रहा है, दूसरे में हो रहा है, तु ये दोनों अलग-अलग नंबर का है, लेकिन इसका जो कारिया करने का जो वो है टेक्निक वो एक है, तो ऐसे आप किसी भी MOSFET का किसी भी transistor का आप equivalent पता कर सकते हैं इस tester की वज़े से इसमें आपको ज्यादा खर्चा भी नहीं आएगा और किसी भी MOSFET का आप number पता कर सकते हो और दो MOSFET ले लेते हैं तो पहले यहां पर रखना है फिर देखो इसमें नहीं हुआ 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 इसमें हुआ इसमें हुआ इसमें हुआ इसमें हुआ फिर आप इसको क्रोस चेक भी कर सकते हैं यहां पर रखके देखो यह दोनों ट इसमें नहीं हो रहा है तो आप ऐसे किसी भी मोस्फेट का नंबर तो पता नहीं कर सकते हो लेकिन इसका एक्वेलेंट मोस्फेट आप पता कर सकते हो कि एक्वेलेंट मोस्फेट कौन सा है अगर आपके चटका मशीन में ऐसा कोई भी मोस्फेट है जो आपको पता ना हो अगर मिटा मिटा दिया गया हो मॉस्फेट का नंबर तो बजर से आप 5-10 ऐसे मॉस्फेट लेके आप ऐसे चेक करके उसकी जगह यह डालके आप पता कर सकते हो और आपकी प्रोब्लम सॉल हो सकती है फिर एंपियर का कितना एंपियर का है वह सब में आपको बाद में बताऊंगा फ वह मैंने आपको बता दिया ठीक है तन्यवाद अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए सेर कीजिए और सब्सक्राइब चरूर कीजिए